दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अपना smart phone अपने समाट TV में कैसे connect करें तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो अपने phone में Google Home का एक app होगा उसे download कर लेना पड़ेगा इसके कुछ process होंगे इसे भी आपको complete कर लेना पड़ेगा जो कि मैंने पहले ही complete कर लिये हैं फिर बाद में आपको अपने TV remote से आपको यहां option दिखा रहा होगा उसे dismiss कर रूँदे उसके बाद में आपको अपने mobile phone से hotspot को on कर लेना है ये देखिए हमने hotspot on कर लिया hotspot को on करने के बाद में आपको अपना remote लेना है रिमोट लेके आपको यहां options दिखा रहा होगा उपर में second option पर क्लिक कर देना है WiFi का option उसपे देखें हमारा पहले से connect हो चुका है दोस्तों अभी आपको उसके बगल में settings का option दिखा रहा होगा उसपे click करना है उसके बाद में fourth जो option दिखा रहा है device preferences उसपे click करना है दोस्तों उस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे स्क्रोल डाउन करते हुआ आएंगे तो Chrome Cost Built-in का Option दिखाएगा तो उस पे आपको क्लिक करके उस पे Always पे On कर देना है Always पे On करने के बाद में आपको अपना Android जो फोन है उसे ले लेना है दोस्तों लेने के बाद में जो Google Home App है उसे लेकर On करके उसे थोड़ा Loading लेगा Loading लेने के बाद में ये दिखिए हमारा जो TV का Name है ये आ गया है अब ये देखिए Connect हो भी गया है हमारा ये दिखिए कुछ Options दिखाएगे उस पे क्लिक करने के बाद में Start Now का Option आएगा उस पे क्लिक काते ही आपको ये देखिए हमारा टीवी और Android Phone दोनों Connect हो चुका है अब देखिए हम यहाँ से वालियूम भी अपडाउन कर सकते हैं और जो कुछ भी चाहिए हम यहाँ से अपडाउन कर सकते हैं और ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि, आप अपने Android Phone से कुछ भी चला सकते हैं दोस्तव, TV में आपको दिखेगा कुछ भी चला सकते हैं ते लुसके जंपल यूटूब देख लिजिए यूटूब मैं आप लोगों को दिखा देता हूं देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पूरा ओप्शन दिखा रहा होगा बहुत ही अच्छा ओप्शन है दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लेना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना